बेके बाद आगे बढ़ते कानपुर से बड़ी खबर आ रही जीका मरीजों की संख्या नवासी हो गई एक्शन में सीम योगी आदितनाथ 10 नौमबर को समिक्षा करेंगे मुक्य मंत्री तो कानपुर से बड़ी खबर है जीका बारस के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है मरीजों की संख्या नवासी पहुँच गई है अब मुक्य मंत्री योगी आदितनाथ भीज को लेकर एक्शन में आ गए हैं चीफ मेडिकल ओफिसर डॉक्टर नेपाल सिंग ने बताये कि कई संदिक्ध लोगों के सेंपल जाँच के लिए बेचे गए थे जिनमें इसे दस लोगों की रिपोर्ट पॉस्टिव आई है वह इससे पहले शनिवार को कनोच में भी एक शक्स पॉस्टिव निकला था जो कुस दिन पहले ही कानपूर से लोटा था और कानपूर में बढ़ते जीका वारस के मद्ध नजर सीम भी चुंतित हैं दस नुमंबर को सीम योगी कानपूर के दोरे पर होंगे जहां वो जीका वारस को लेकर किया जारहे काम की समिक्षा करेंगी देखे रिपो जीका वारस के प्रकोप के मद्ध नजर सीम योगी भी लगातार नजर बनाये हुए हैं दरसल कानपूर में जीका वारस के प्रकोप कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है जीका के दस नए केस के साथ शेहर में मरीजों की संख्या नवासी तक पहुँच गई है कई संदिक्द लोगों के सेंपल जांश के लिए भेज़े गए थी जिन में दस लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है कानपूर में सीम योगी का कारिकरम भी तेह हो गया है 10 नवंबर को मेट्रो ट्रायल को हरी जन्डी दिखाने के लिए सीम कानपूर में होंगे साथ ही जी का वायरस की बड़ते प्रकूप के मद्दे नजर समिक्षा भी करेंगी कानपूर से अमित सिंग टीम यूज़ स्टेट